हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए पीठा का रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट पीठा बना है एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा तो चलिए बनाना शुरू करते हैं पीठा बनाने के लिए एक कप अरहर का दाल लेंगे जिसे हम तूर का दाल भी करते हैं और एक कप हम मुंग दाल लेंगे तो दोनों का मेजरिंग हम सिम लेंगे और वेट में ये 250 ग्राम दोनों को मिला करके दाल है तो ये दोनों दाल को मिला करके हम पीठा बनाएंगे बहु कि दो फिलास इसमें फानी डाल देंगे और आव हम इसमें 1-4 हाई चमछ हल्दी पांड़र और टेस्ट के एक ओडरें इसमें हम नमक डालेंगे एक चमछ इसमें हम तेल डालेंगे और आवन कूकर को बन्द करके गैस 197 रादेंगे दाल को पकने के हैं तिन कपे गेहूं का आटा है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर और इसका हम एक सक्त डूर त्यार करेंगे इसे हमें हाड हुथना है मुलायम नहीं गुथना है थोड़ा से टाइट रहे तभी हमारा पीठा जो है वो परफेक्ट बनेगा तो पहले हम आटा को अच्छे से गुथ लेते हैं और इस तरीके से हमें आटा को गुथ लेना है आटा अच्छे से गुथ गया है तो अब हम इसे ढख करके 5-7 मिनट तक छोड़ देंगे और उसके बाद से हम इसका पीठा बनाएंगे तो पहले हम इसे ढख लेते हैं और 5 मिनट के बाद पीठा बनाना सुरू करेंगे तो यहां पर आटा तयार है पीठा के लिए अब हम हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि आटा जो है हाथ में चिपकेना और छोटा छोटा लोई निकालेंगे आटा से तो इस तरीके से हमें लोई को निकाल लेना है और इस तरीके से हाथ पे से गूमाते हुए हं पूरी का इससे शेप देंगे तो धसी हमें इस से पूरी का सेप देना है कि आप से हम इसका गोल करेंगे आप Çाह Dalas Up script – पैलन से भी बेल कर देक्कों ने पर याप झाल दो दो तरीके से हम इसका से थे खूण DO लेड के Japanese लेडे बहुत ही देंगे में पहले हम सारे पीठा को बना करें इसले क hedge कर लेटें और हम जाने हुद आप लेटे हैं तो कुकर का गैस निकल गया है और दाल को चेक कर लेंगे यह आप देख सकते हैं दाल जो है अच्छे से पक गया है तो इतना ही परफेक्ट हमें दाल को पकाना है और अब हम इसमें थोड़ा साग गरम पानी करके डाल देंगे ओपर से ताकि जो दाल है वो गाड़ा है तो एक किलास के लगवव हम इसमें पानी डाले हैं और अब हम दुबारा से गयस को जला करके कुकर को रख देंगे और दाल गरम है तो इसमें हम पीठा को डालते जाएंगे इस तरीके से तो सारे पीठा को हम कुकर में डाल देंगे और सारे पीठा को कुकर में डालने के बाद इसमे थंड़ा होने तक इंतजार करेंगे आप हम दुबारा से गैस जला करके ये कराही को गरम करेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच घी डालेंगे पीठा में हम घी का ही तड़का लगाएंगे इसे बहुत ही स्वादिष्ट बनता है पीठा एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और थोड़ा सा इसमें हम हिंग डालेंगे इसे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और बारिक कटा हुआ तीन से चार लासुन डालेंगे इसमें कटा हुआ लासुन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और अब हम एक बारिक कटा हुआ प्याज डालेंगे इसे हम बारिक चौप कर लिये हैं और इन सब चीजों को हम अच्छे से पका लेंगे और प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ दो से तिन हरा मिर्चे डालेंगे और प्याज के साथ इसे भी भून लेंगे प्याज अच्छे से भून गया है तो अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे टमाटर प्याज को अच्छे से पका लेंगे और टमाटर प्याज को हम दो मिनट तक लो मिडियम फ्लेम पे पकाएंगे अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और ध्यान रहे कि दाल में हमने नमक डाला है तो प्याज टमाटर के साथ नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें मसाले डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पोडर, आधा चमच लाल मिर्श पोडर, और एक चमच हम इसमें पाव भाजी मसाला डालेंगे, बाकी दुसरा कोई मसाला इसमें हम नहीं डालेंगे, इसे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, अगर आपके पास पाव भाजी मसाला ना हो, तो इसमें आप मैगी मसाला भी डाल सकते हैं इससे भी प्लेवर बहुत अच्छा आएगा और गैस निकल गया है तो आब हम कुकर को खोल रहते हैं और यह आप देख सकते हैं कितना लाजबाव पीठा बना है तो यह भी सिंपल पीठा है इसमें अभी तड़का न लगाना बाकी है आप इसे पैसे भी खा सकते हैं और मसाला इदर तयार हो गया है तो अब हम इसमें पीठा डालेंगे तो सारे पीठा को हम कडाही में डाल देंगे आप एक बार इस तरीके से जरूर पीठा बनाईएगा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है जब मैंने इस तरीके से तड़का वाला और अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला 行ए और बारिक कटा हुआ ह्राधनिया पता डालेंगे दोनों चीजों को डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह हमारा पीठा बनकर के तयार हो गया है और अब हम इसे सर्बिंग फ्लेट में निकाल लेंगे अगर मेरी रेस